नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए जिससे आपको डेली अपडेट्स मिलता रहेगा, और साथ में ज्वाइन करिए TELEGRAM CHANNEL जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। UGC NET 2022 की तैयारी करिए सबसे बेस्ट नोट्स के साथ। पेपर वन पेपर टू की अगर आपको विदाउट बर्डन तैयारी करनी है, सिलेक्शन चाहिए हंड्रेड परसेंट, तो लीजिए सबसे बेस्ट नोट्स। इसके बाद आपको देखिए ना तो कोई बुक पढ़नी है ना ही कोई नोट्स बनाने हैं, सब कुछ आपका इस नोट्स के अंदर कवर हो जाएगा। तो ये मिलेगा आपको पीडीएफ के रूप में। पेपर वन की कॉस्ट है सेवन फिफ्टी रुपीज़ यानी कि साढ़े सात सौ रुपये, जिसमें आपको theory, PDF notes, unit wise question, previous question सब कुछ आपको मिल जाएगा। फुल सिलेबस आपका इसमें इजीली कवर हो जाएगा। पेपर टू में ये सब्जेक्ट लिखे हैं, इसकी कॉस्ट है पंद्रह सौ रुपये। इसमें आपका पूरा best PDF notes complete course आपको व्हाट्सएप पे सेंड किया जाएगा। तो इसके लिए आपको हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करना है, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। आपको लिखना है अपना नाम, साथ में आपको लिखना है बेस्ट पीडीएफ नोट्स। सो जल्दी से फ़ोन उठाइए, कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए। सो अगर देखिए, अगर आपको TEACHER बनना है तो अब आपको DEGREE नहीं KNOWLEDGE चाहिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया है Ministry of education ने आप सभी के लिए। यूजीसी ने जारी किया है नोटिस, लेकिन ये नोटिस है Ministry of education की तरफ से। अगर आपके पास KNOWLEDGE है, स्किल है, अगर आप कहीं पे पढ़ाना चाहते हैं लेकिन आपके पास अभी तक DEGREE नहीं है लेकिन फिर भी आप पढ़ाना चाहते हैं, तो ये आप कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे पूरा आपको इसमें बताऊंगा। सो देखिए, आप सभी को पता है कि गवर्नमेंट ने एक विद्यांजलि स्कीम लॉन्च की है। विद्यांजलि स्कीम किन के लिए है सबसे पहले ये जानते हैं। विद्यांजलि स्कीम का मतलब है कि जैसे आपको पता है कि जो हमारे सरकारी जो संस्थान है, इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पे जो शिक्षा का स्तर है, एजुकेशन का स्तर है, वो बहुत निम्न है। यानी कि देखिए TEACHER भी लिमिटेड है, लेकिन जो स्टूडेंट है पढ़ाने के लिए TEACHER कम है और उसको बहुत आगे बढ़ाना है, जिसके लिए विद्यांजलि को लॉन्च किया गया था, जिसके तहत क्या है इंडिया की जो एजुकेशन है उसे बढ़िया बनाना। आप देखिए सभी के पास KNOWLEDGE है, अगर वो शेयर करेंगे स्टूडेंट तक पहुंचेगी तो उनको कुछ नया सीखने को मिलेगा। सो देखिए ये जो नोटिस है वो है हायर इंस्टीट्यूशन के लिए, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए, जिसके ज़रिए क्या है कि जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उनको रजिस्टर करना है विद्यांजलि ऐप के ऊपर, कि ताकि वो उनके साथ जुड़े। जैसे मान लीजिए हमारे देश में जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, शिक्षण संस्थान है, अगर वो विद्यांजलि से जुड़ेंगे तो उससे क्या है, जुड़ने के बाद आप कहीं पे भी जाके पढ़ा सकते हैं। उसमें क्या है कि जैसे मान लीजिए कि कोई आपके आसपास कॉलेज है, अगर वो विद्यांजलि से जुड़ा है, स्कूल है या यूनिवर्सिटी, कोई भी विद्यांजलि से जुड़ा है, तो आप इजीली जाके वहाँ पे अपनी KNOWLEDGE को शेयर कर सकते हैं। जो आपकी दी गई KNOWLEDGE है वो स्टूडेंट के काम आएगी, उससे जो एजुकेशन है वो एक बढ़िया लेवल पे जाएगी। ठीक है, अगर वो उसे रजिस्टर नहीं करेंगे तो वहाँ पे स्कीम ये लागू नहीं हो पाएगी। ठीक है, तो इसलिए हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को बोला गया है कि विद्यांजलि ऐप के ऊपर जाइए, रजिस्टर करिए, उनके साथ जुड़िए, कि ताकि हर कोई जाके वहाँ पे अपने लेक्चर्स को दे और ताकि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के जरिए स्टूडेंट को कुछ नया देखने को मिले, उनको सपोर्ट मिले।
सो देखिए इनमें कौन कौन कर सकता है। जैसे मान लीजिए कि वॉलंटियर्स, ठीक है, जैसे यंग प्रोफेशनल हैं, यंग हैं, जैसे रिटायर या वर्किंग टीचर्स हैं, रिटायर वर्किंग गवर्नमेंट ऑफिशियल है, कोई भी प्रोफेशनल्स हैं, स्टूडेंट हैं, अगर आप अंडर ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं या आप पीएचडी लेवल कर रहे हैं, यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, लेकिन आप पढ़ते पढ़ते पढ़ाना भी चाहते हैं तो आप पढ़ा सकते हैं। कॉर्पोरेट्स हैं और मैनी अदर जो एकेडमिक एंड अदर सपोर्ट जो है वो जो स्टूडेंट को सपोर्ट कर सकते हैं, टीचर को सपोर्ट कर सकते हैं, वो यहाँ पे इनके साथ जुड़ सकता है। सो देखिए इसके लिए Ministry of education ने कहा है कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन अपने आप को विद्यांजलि के साथ जोड़े कि ताकि बाकी ये जो है जिनके बारे में बताया गया है वो भी उनके साथ ईजिली जुड़ सके। विद्यांजलि के ऊपर देखिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा तो आपको उसमें पूरा और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, तो ताकि आप इसे अच्छे से समझ पाएंगे। तो अभी जो ये जो नोटिस है ये हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की तरफ से है कि उनको विद्यांजलि के साथ जुड़ना है कि ताकि अगर आपको पढ़ाना है तो आपका जो रास्ता है वो बहुत ज़्यादा आसान हो जाए। तो इसके लिए देखिए अगर आपको खुद से करना है तो आप विद्यांजलि के ऐप पे जा सकते हैं, लेकिन जो इंस्टीट्यूशन है वो यहाँ पे जाके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। अभी तक देखिए बहुत सारे स्कूल कॉलेज यहाँ पे जुड़ चुके हैं, तो बाकी जो रहते हैं वो भी जल्दी से जुड़ें और जल्दी से जल्दी से लॉन्च किया जाए ताकि स्टूडेंट को फ़ायदा मिल सके। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। So take care.